घर का निर्माण ईंट चूने और पत्थर से नहीं होता। ईंट चूने और पत्थर से जिसका निर्माण होता है उसे घर नहीं कहते, उसे मकान कहते हैं। ईंट चूने और पत्थर से जिसका निर्माण होता है उसे हम मकान कहते हैं। वो मकान घर तब बनता है जब उस घर में, जब उस घर में मम्मी पापा दादा दादी आप पति पत्नी और बच्चे भी जहां पर साथ में रहते हैं, जहां पर जिस घर में अपने साथ साथ अपने पूज्य पिताजी और मम्मी के लिए भी जहां पर आदर पूर्ण स्थान होता है, वो मकान आदमी का घर होता है। और जिस घर में भाई बहन को भी, बड़े भाई छोटे भाई को भी ससम्मान रहने की जहां पर पूरी सुविधा होती है, उस घर को ही परिवार कहते हैं। वही घर परिवार होता है। परिवार अपने आप में सबसे छोटा संसार, एक परिवार अपने आप में सबसे छोटा संसार। अगर सारे संसार को सुखी करना है तुम अपने परिवार के वातावरण को पॉजिटिव बना लो। हम अपने परिवार के वातावरण को सकारात्मक बना लें, जहां पर घर के सारे सदस्य हंस खिल करके रहते हैं, सब एक दूसरे को गले लगा करके जीते हैं, आपस में साथ साथ बैठ करके खाना खाते हैं और संडे संडे घर के सारे सदस्य बैठकर ईश्वर की आराधना और पूजा किया करते हैं। वो घर घर नहीं होता, वो घर भी अपने आप में मंदिर के समान आदरणीय और पवित्र हो जाया करता है। मेरे भाई बहनों, जहां पर सुबह उठकर, मैं कहा करता हूं कि जहां पर सुबह उठ करके घर का जो भी सदस्य सुबह उठ करके अपने सास ससुर या अपने मम्मी पापा जी के पांव में झुक करके घुटने टिका करके जो प्रणाम करता है, ध्यान रखो मम्मी पापा को कभी खड़े खड़े प्रणाम नहीं करना चाहिए। तीन लोगों को प्रणाम हमेशा पंचांग प्रणाम करना चाहिए। नंबर एक ईश्वर, नंबर दो गुरु, नंबर तीन माता पिता। इन तीनों को कभी खड़े खड़े या दूर से ही प्रणाम नहीं करना चाहिए, बल्कि कैसा कहा मैंने, पंचांग। क्या आप जानते हैं पंचांग प्रणाम किसे कहेंगे? समझते हैं आप लोग पंचांग प्रणाम कहेंगे, कैसे करेंगे समझते हैं? महावीर जी खड़े होइए तो कम ऑन। समझ लीजिए सामने नाकोड़ा पारसनाथ जी की वो दादा बाड़ी और वो सब है। अब आप प्रणाम कीजिए मंदिर में, कैसे करेंगे? नंबर एक प्रणाम ये आपने समर्पित किया ईश्वर को। हमारी तरफ घूमिए, गुरुजनों को कैसे प्रणाम करते हैं करके बताइए।
नंबर दो, पंचांग प्रणाम। या मम्मी जी है क्या इनकी? है क्या? है क्या? खड़े होइए तो माता जी वहीं पर खड़े हो जाइए। अब वो माँ आपके सामने है, माँ को प्रणाम कीजिए, कैसे करेंगे? ये है असली प्रणाम। माता पिता, गुरुजन, ईश्वर, इन तीनों को हमेशा पंचांग प्रणाम करना चाहिए। साधु ताली बजाइए इनके लिए, बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे धार्मिक युवक हैं। बड़ी बात, तीन लोगों को हमेशा पंचांग प्रणाम करना चाहिए, माता पिता, ईश्वर और गुरु। तीनों को हमेशा घुटने टिकाओ, दोनों हाथ जुड़ो। देखो, दो घुटने, दो हाथ, एक सिर, ये हो गए पांच अंग। और पांच अंग जब नमते हैं तो कहलाता है पंचांग प्रणाम। और जब आप पंचांग प्रणाम करते हैं तो मम्मी जी का हाथ हमारे सिर पर आता है। रिमोट कंट्रोल से अगर प्रणाम करोगे, मम्मी दो, और वो मम्मी सोचे यार इसको दुआ करूं, तब तक तो आप बाथरूम में पहुंच गए, तो दुआ नहीं मिलने वाली है। धीरज से प्रणाम करो ताकि धीरज से हमारे लिए दुआएं मिल सके, धीरज से हमें आशीर्वाद मिल सके। और मम्मी दिल से पूरी दुआ करते हुए कह सके, बेटा सुखी रहीजे, दूधो नाए पूतो फलीजे, दूधो नाईजे पूतो फलीजे। और एक माँ, एक पिता हमेशा अपने बच्चों के लिए दुआएं ही करते हैं, हमेशा अपने बच्चों के लिए दुआएं करते हैं। ईश्वर, लोग कहते हैं ईश्वर बड़ा है, पर जिसने ईश्वर नहीं देखा उसके लिए तो यही कहूंगा, तेरे लिए तो तेरे मम्मी पापा ही ईश्वर है। जिसने अभी तक ईश्वर नहीं देखा उनके लिए तो यही कहूंगा कि तेरे लिए तेरे मम्मी पापा ही ईश्वर हैं। ईश्वर तो फिर भी सुख और दुख दोनों दे देता है, पर मम्मी पापा तो जब भी देते हैं तो हमेशा सुख सुख सुख, वो हमेशा सुख ही देते हैं। आज तक किसी भी सासू ने अपनी बहुओं के गहने नहीं खाए होंगे। वो जब भी देंगी तो अपने ही हाथों की चूड़ियां उतारकर अपनी बहू को गिफ्ट देंगी। वो जब भी देंगी तो अपने हाथों की चूड़ियां उतारकर अपनी बहुओं को देगी। आज तक हो सकता है किसी भी पिता ने अपने बच्चों को बेंगलोर भेजकर, यहां अगर पूना में शिक्षण संस्थाएं, पूना पूरे देश में मशहूर है शिक्षा के लिए, और देश भर में जितने भी लोग यहां पर पढ़ने के लिए भेजते हैं अपने बच्चों को, मम्मी पापा अपनी औकात से भी ज्यादा खर्च करके, अपनी औकात से भी ज्यादा खर्च करके अपने बच्चों को पूना, बेंगलोर, मद्रास, बॉम्बे पढ़ने के लिए भेजते हैं।
और जब बेटा नौकरी लग जाता है ना, तो मेरी समझ से आज तक किसी भी मम्मी पापा ने यह नहीं चाहा होगा कि बेटा तू वहां जो कमाता है, हमने तुझ पर इतना खर्चा किया है, अपनी सैलरी हमें भेजना। आज तक किसी मम्मी पापा ने नहीं चाहा होगा। बेटी ने अगर अगर कभी पूछ भी लिया, बेटी ने अगर कभी पूछ भी लिया कि पापा पैसों की जरूरत हो तो अब मेरी यहाँ जॉब लग गई है, मैं भिजवा दूं, क्या आप बताएंगे पापा का क्या जवाब होता है तब? बोलिए क्या जवाब होता है? अभी जरूरत नहीं है। हर पिता, हर माता पिता अपने बच्चों पर केवल लुटाते हैं, केवल लुटाते हैं। माता पिता सूरज की तरह होते हैं जो अपने बच्चों को केवल रोशनी देते हैं। माता पिता बादल की तरह होते हैं जो अपने बच्चों का केवल सुखों से अभिषेक करते हैं। माता पिता तरुवर की तरह होते हैं जो अपने बच्चों को अपनी शीतल छाया देते हैं। माता पिता केवल सरोवर की तरह होते हैं जो अपने बच्चों की हर चाहत की प्यास बुझाया करते हैं। माता पिता वापस कुछ नहीं चाहते, वे केवल देते हैं, देते हैं, देते हैं। जो देता है वही देवता कहलाता है। इसलिए माता पिता हमारे जीवन के सबसे बड़े देवता हैं। इसीलिए माता पिता हमारे जीवन के सबसे बड़े देवता हैं। घर में ओ मेरे भाई बहनों, अपने अपने घर और परिवार में चल करके अपने घर और परिवार को स्वर्ग जैसा बनाइए, क्योंकि ऊपर वाला स्वर्ग आपने अभी तक नहीं देखा है। केवल किताबों में पढ़ा है या महाराजों की कथाओं में आपने सुना है या मंदिरों में टंगे हुए नक्शों में आपने देखा है कि ये स्वर्ग है, ये नरक है। पर मुझे तो केवल यही पता है कि जिसने अपना वर्तमान जीवन स्वर्ग बनाया उसके लिए मरने के बाद भी स्वर्ग है। पर जो अपने वर्तमान जीवन को ही स्वर्ग न बना पाया उस आदमी को मरने के बाद स्वर्ग कहां से मिलेगा? हर आदमी का घर इतना टनाटन, इतना सुंदर, स्वच्छ, इतना नयनाभिराम होना चाहिए कि आदमी जैसे ही घर पहुंचे, पहुंचते उसे सुकून मिल जाए। मैं अपने घर में चला आया, मैं अपने घर में चला आया। कोई भी बच्चा अगर खोया हुआ हो, माँ के आंचल में चला आए। कोई भी बच्चा अपने घर में लौट कर चला आए, सुकून मिलता है। आप स्वामी वात्सल्यों में जाकर के जीमणवारी कर कर के भले छप्पन भोग खा के आ जाओ, पर घर में आकर के दाल रोटी खाने का जो सुकून मिलता है वो किसी भी समाज के जीमण में नहीं मिल सकता। कितनी भी फोकट में खा खा के आ जाओ, खिला खिला के बुला लो, पर जो मजा घर की दाल रोटी में, वो जो आज आपकी मम्मी जी ने, आपकी बहन ने या आपकी पत्नी जी ने, जिसने भी आपकी बेटी ने आज जो दाल बनाई है पंचभेल की और उसमें गोभा वाली रोटी बनाकर सेक करके आज आपके लिए जो रखी है, और जब आप उसको चूर कर खाएंगे आपको स्वर्ग जैसा सुकून प्राप्त हो जाएगा और आपको लगेगा मजा तो आज आया, मजा तो आज आया। राजभोग और रसगुल्ले में भी वो मजा नहीं आया जो मजा उस मां की रोटी को खाने में आपको मजा आया। घर के वातावरण को पॉजिटिव बनाया जाना चाहिए। इसीलिए कहता हूं, सुबह उठो, उठते ही सबसे पहले मम्मी पापा के पांव छूकर दुआएं लो।